आज मैंने बनाया है कीवी और अनार का डिटॉक्स वाटर। तो मैंने यहाँ एक कीवी ली है, उसे कट कर लिया है और थोड़ी सी ली है मैंने अनार और दो से तीन आप दालचीनी की स्टिक ले लें। और अब हम इसे डालेंगे एक डिटॉक्स बॉटल में। अगर आपके पास डिटॉक्स बॉटल नहीं है तो आप कोई भी कांच की बॉटल यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें ऐड करें पानी। इसे आप मॉर्निंग में आठ बजे बना लें और दस बजे से इसका पानी लेना स्टार्ट करें। जैसे जैसे आप इसका पानी लेते जाएं वैसे वैसे आप इसमें एक एक गिलास और पानी ऐड करते जाएं और आपको शाम को तीन से चार बजे तक यही पानी पीना है। और जब ये ख़त्म हो जाए तो आपको गुनगुना पानी पीना है और उसके बाद में आप अपने स्नैक्स टाइम में आप इसके जो भी फ्रूट्स या सब्जियां रहती है वो खा सकते हैं। तो ये था मेरा आज का डिटॉक्स वाटर। अब बारी आती है लंच की। लंच आपको 12 से 1 के बीच में कंप्लीट कर लेना है। लंच में मैंने आज बनाया है matarpulao। यहाँ मैंने ब्राउन राइस के matarpulao बनाए हैं और ये बहुत टेस्टी लगते हैं। ब्राउन राइस के काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं, ये मैं आपको पहले भी बहुत बार बता चुकी हूँ। और मटर के भी काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। मटर हमारा weight loss करने में हेल्प करती है, इम्यूनिटी बढ़ाती है, ब्लड को क्लीन करती है, उसे पतला करती है और स्किन पे भी ग्लो लाती है और इसके साथ साथ हमारा वेट भी लॉस करती है। तो आप इसे भी अपने लंच में बना के खा सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम एक कुकर में डालेंगे थोड़ा सा घी और फिर इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा और जब जीरा तड़क जाए तो उसमें डालेंगे हम लंबा लंबा कटा हुआ प्याज और फिर इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और इसे दो मिनट तक आप पका लें। और फिर इसके बाद में हम ऐड करेंगे आधा बाउल भर के इसमें मटर और एक चम्मच गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। फिर इसमें ऐड ऐड करेंगे ब्राउन राइस। इसे आप वॉश करके दो घंटे तक भिगो के रख दें। एक से दो घंटे आप इसे भिगो के रख सकते हैं। भिगोने से ये जल्दी पक जाते हैं, तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है। और फिर इसमें डाल के आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें और एक मिनट तक पकाएं इसी तरीके से। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी। मैंने आधा ग्लास ब्राउन राइस में सवा ग्लास पानी डाला है। और फिर हम इसमें डालेंगे सेजवान फ्राइड राइस मसाला। इसे डालने से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आ जाता है। इसमें आधा चम्मच भर के आप ये डाल दें, बहुत ज़्यादा मत यूज़ करें। और फिर इसमें डालना है थोड़ा सा दालचीनी पाउडर और एक चम्मच मैंने डाला है बटर। और फिर इसे मिक्स कर लें और फिर इसका ढक्कन लगा के आप इसकी चार से पाँच सीटी ले लें। और बस सीटी आने के बाद आपके ब्राउन राइस बन के तैयार है। ये आप लंच में बना के खा सकते हैं। एक से दो बाउल भर के आप इसे ले सकते हैं और अच्छे से पेट भर के खाएं, आपको भूखा नहीं रहना है। तो ये था मेरा आज का लंच। अब बारी आती है डिनर की। डिनर आपको शाम को छः से सात के बीच में कंप्लीट कर लेना है। आज डिनर में मैंने बनाया है बेसन का चीला बेसन का चीला तो सबको आता है बनाना, लेकिन मैंने एक नए तरीके से बनाया है। इसे जब भी आपका पिज़्ज़ा खाने का मन हो तो आप इस तरीके का बना सकते हैं। इसका नाम है बेसन का पिज़्ज़ा। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बाउल भर के लिया है बेसन और फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करें और इसका एक बैटर बना लें। और फिर इसमें ऐड किया है मैंने आधा बाउल पालक, इसे बारीक कट कर लें और वो भी इसमें डाल दें। और फिर इसमें मैंने डाला है थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और स्वादानुसार नमक और इन तीनों को मिक्स कर लें और इसे आप 15 से 20 मिनट तक रख दें। और फिर हम इसका उतारेंगे चीला। तो चीला बनाने के लिए मैंने गरम तवे पे लगाया है थोड़ा सा घी और फिर इस बैटर को डाल के आप अच्छे से फैला दें। और जब ये एक साइड से सिक जाए तो इसे पलट के आपको इस पे लगाना है सॉस। और सॉस लगा, आप सॉस कोई भी यूज़ कर सकते हैं और इसे भी फैला दे। और फिर मैंने इस पर डाला है पनीर, ग्रेट किया हुआ पनीर। अगर आप डाइट पे नहीं है तो इस पर चीज़ लगा सकते हैं। फिर इस पर मैंने डाला है बारीक कटा हुआ प्याज और इसे भी अच्छे से सब जगह आप डाल दें। और फिर इस पर डाला है मैंने बारीक कटा हुआ टमाटर, बारीक कटा हुआ पनीर, इसे भी आप डाल दें। और फिर इस पर डालेंगे बारीक कटे हुए स्प्रिंग ऑनियन। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे रहने दें, ये ऑप्शनल है। और फिर इस पर डाला है मैंने रेड चिली, इसे भी बारीक बारीक कट कर लिया है, ये भी डाल दिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप मत डालें। और फिर इस पर डाला है मैंने थोड़ा सा ऑरिगेनो और थोड़ा सा मिक्स मसाला, नमक, मिर्ची और चाट मसाला का मैंने मिक्स मसाला बनाया है, वो डाला है। और फिर इसे आप ढक दें और इसे तीन से चार मिनट तक इसी तरीके से ढक के पकाएँ। और जब ये पक जाए तो ये खाने के लिए तैयार है। और जब भी आपका पिज़्ज़ा खाने का मन हो तो आप इस तरीके से हेल्दी एंड टेस्टी पिज़्ज़ा बना के खा सकते हैं बेसन का। तो, तो ये था हमारा बेसन के चीले का पिज़्ज़ा। इस तरीके से आप कोई भी चीले पे इस तरीके से आप पिज़्ज़ा बना के खा सकते हैं, आटे का हो चाहे और किसी चीज़ का हो, रागी का हो, कैसे भी तरीके से आप इसे बना के और टेस्टी बना के आप इस तरीके से खा सकते हैं। सो ये था मेरा आज का रूटीन। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।